अपने दो जुलाइकों भारतिय जन्ता पाटी ने अपने LG साहब के माध्यम से दिल्ली के सरकारी स्कूलों के 5000 टीचर का ट्रांसफर कर दिया रात के बीचों बीच कर दिया, मेरे यानि दिल्ली सरकार के शिक्षा मंत्री के आदेश के खिलाफ कर दिया ये ट्रांसफर क्यों हुआ? ये 5000 टीचर का ट्रांसफर इसलिए हुआ क्योंकि ये वो टीचर हैं जिन्होंने पिछले 10 साल में अर्विन केजरिवाल जी की सरकार के साथ दिल्ली के सरकारी स्कूलों को काया पलट किया है ये वो टीचर हैं जिन्होंने दस साल की अपनी मेहनत से दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे प्राइविट स्कूलों से बेहतर किये ये वो टीचर हैं जिन्होंने दस साल की महनत से दिली के सरकारी स्कूल के स्टूडन्स का इडमिशन आयाइटी और जेई में करवाया है तो जो टीचर दस साल से अपने अपने स्कूलों में महनत कर रहे थे अर्विंद केजरीवाल जी की सरकार के साथ लग के मेहनत कर रहे थे उन पांच हजार टीचरों का भार्टी जल्ता पार्टी ने अपने एलजी साहथ के माद्याम से रातो रात ट्रांसफर करा दिया लेकिन जिस दिन ये ओर्डर आया था मैंने आप लोगों को ये वादा किया था दिल्ली के लोगों को वादा किया था माता पिता को वादा किया था टीचरों को वादा किया था कि अर्विंद केजरीवाल की सरकार दिल्ली के स्कूलों को कोई नुकसान नहीं होने देगी और आज मुझे इस बात की खुशी है कि भारतिय जन्ता पार्टी को और UKLG सहब को इन 5000 पीचर्स के ट्रांसफर ओर्डर को वापस लेना पड़ा है ये नासर दिल्ली के शिक्षकों की जीत है, पेरेंट्स की जीत है, ये दिल्ली वालों की जीत है क्योंकि आज भारतिय जन्ता पार्टी को ये पता चल गया है कि अगर वो दिल्ली के सरकारी स्कूलों से छेड़ छाड़ करेंगी अगर वो दिल्ली की शिक्षकरांती को खतम करने की कोशिश करेंगे तो दिल्ली वाले उसका विरोध करेंगे आमाद्मी पार्टी उसका विरोध करेंगी और दिल्ली के स्कूलों को बरबाद करने की उनकी जो ये साज़िश थी ये हम सबने मिलके इस साज़िश को इस शडियंत्र को रोक दिया मैं सभी दिल्ली वालों को ये बढ़ाई देना चाहती हूँ कि आपका संगश सफ़द हुआ मैं टीचर्स को बढ़ाई देना चाहती हूँ माता पिता को बढ़ाई देना चाहती हूँ और मैं भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि दिल्ली वालों को परिशान करने की दिल्ली वालों की जिन्दगी खराब करने की दिल्ली के सरकारी स्कूलनों को विगाडने का कि जो रोज रोज आप शड्यंत रचते हो इस शड्यंत को रचना बंद करो दिल्ली के लोग आपको इसके ली तभी माफ नहीं करें